नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Dharma Sanmarg. लौंग का टोटका तो हर कोई करता है, लेकिन जब सोमवती अमावस्या के दिन सूर्य ग्रहण आ जाए तो इस लौंग का प्रयोग बढ़ जाता है, क्योंकि लौंग का प्रयोग न केवल खाने पीने में होता है बल्कि पूजा पाठ में भी होता है और तंत्र क्रियाओं में भी होता है। लौंग एक ऐसी वस्तु है जिसका प्रयोग अगर आप नियमित रूप से करें तो आपका जीवन ही बदल जाता है, क्योंकि जीवन के खुशियों को पाने के लिए लौंग का प्रयोग अद्भुत होता है। एक तो माघ शीस का महीना जो श्री हरि का सबसे प्रिय महीना है और सोमवार का दिन शिव जी का दिन है। अब इस दिन अमावस्या तिथि है और अमावस्या तिथि शनिदेव को समर्पित होती है और इस दिन सूर्य ग्रहण है। अब सूर्यदेव को कष्ट, अब इन कष्टों को मिटाने के लिए तमाम पूजा पाठ मंत्र जप तो होंगे ही, लेकिन इसके साथ कुछ छोटा सा उपाय आपके जीवन को बदल देगा, क्योंकि सनातन धर्म में लौंग सबसे ज़्यादा पवित्र माना गया है। पूजा पाठ में लौंग का जो फ़ायदा है वो आपको तो पता ही होगा। वैसे तो लौंग को ऊर्जा का वाहक माना जाता है और आप अपनी किस्मत को बदलने के लिए, सपनों को पूरा करने के लिए लौंग के छोटे से उपाय ज़रूर करें, ताकि जीवन में जो कष्ट है उससे थोड़ी ही देर के लिए पर मुक्ति मिल जाए। कभी-कभी क्या होता है, जीवन में बहुत परेशानी आती है, बहुत ज़्यादा लगता है जैसे आपका जीवन उथल-पुथल से भर गया है, एकदम से सब कुछ अच्छा चल रहा था और कुछ ही दिनों में सब कुछ गड़बड़ हो रहा है, ना किसी को किसी से बन रही है, ना ही घर में शांति है, ना धन है, आप परेशान हैं। ऐसे में क्या करेंगे, एक छोटा सा प्रयोग इस अमावस्या के दिन करें। घर की नकारात्मक ऊर्जाओं को दूर करने के लिए आप अपने घर में कपूर के साथ पांच लौंग रख कर जलाइए और पूरे घर में दिखाइए। यकीन मानिए घर से निगेटिव एनर्जी निकल जाएगी। आप चाहें तो इसके साथ इलायची के दो तीन दाने भी जला सकते हैं। ये जो अग्नि की लपटें उठेंगी ना, ये तमाम नकारात्मक चीज़ों को जलाकर राख कर देगी और इसके बाद जब ये जल कर राख हो जाए, जब शांत हो जाए, तब इसको थोड़े से पानी में मिलाकर घर के मुख्य दरवाजे पर डाल दीजिएगा। घर में एकदम से पॉजिटिव एनर्जी आएगी। धीरे धीरे आपका लगेगा मन शांत हो रहा है, आप रिलैक्स महसूस कर रहे हैं, भारीपन दूर हो जाता है। कुंडली में राहु केतु भी कभी-कभी ऐसे कुंडी मार के बैठते हैं कि जीवन को उथल पुथल मचा देते हैं। जैसे अभी सूर्य पर ग्रहण लग रहा है, वैसे त-, उसी तरह जीवन पर भी ग्रहण लग जाता है। अब अगर राहु केतु अनुकूल नहीं है, जीवन में आकस्मिक रूप से परेशानियां आ रही हैं, बाधाएं आ रही हैं, एक के एक बाद परेशानी आ रही है, तब ऐसे में आपको इस अमावस्या के दिन लौंग दान करना चाहिए। अगर कोई ना मिले तब आप शिवलिंग पर कम से कम पाँच दाने लौंग अर्पित कर दें और शिव जी से प्रार्थना करें कि प्रभु हमें अब शांति चाहिए, हम परेशान हो चुके हैं। दिल से दुआ मांगिए, दिल से प्रार्थना कीजिए, हमेशा ही आपकी झोली भरते हैं शिव जी, क्योंकि शिव जी हर किसी की मनोकामना को पूर्ण करते हैं। तो ये प्रयोग आप करें, खुशहाली आएगी, जीवन में आनंद आएगा। और लौंग का कली दो चार अपने पास भी रखने का अभ्यास बना लें। ऐसा करने से आपका भाग्य मजबूत होता है। आप चाहें तो लौंग को आप नियमित रूप से इस अमावस्या के दिन माँ दुर्गा को अर्पित करें दो लौंग, और अगले दिन इसको उठाइए और आराम से खाइए। ये लौंग दुश्मनों से भी रक्षा करता है। कई बार क्या होता है, आपका जो पैसा है, जो आपने खून पसीने की मेहनत से कमाई है, लोग ले तो लेते हैं पर देते नहीं हैं। आप परेशान हैं, तभी सोमवती अमावस्या के दिन एक प्रयोग करें कि आपका फंसा हुआ पैसा आपको वापस मिल जाए। क्या करेंगे आप? इस अमावस्या की रात में कपूर के सहारे इक्कीस लौंग जला लें। याद रखिए ट्वेंटी वन। अब सोचेंगे आप कपूर में तो जलेगा नहीं, कोई बात नहीं, कपूर के साथ आप रुई भी घी में डिप करके रख लें और लौंग को जलाइए और अपने घर के पूजा स्थान पे ही जलाइएगा। माँ से प्रार्थना करें कि माँ लक्ष्मी हमें पैसा हमें वापस दिलाने में आप मदद कीजिए। आप चाहें तो गोबर जो होता है, गाय का गोबर ना, उसके उपले कंडे जिसको कहते हैं, उस पर भी आप लौंग जला सकते हैं, उससे भी आपको लाभ होगा। तो इस सोमवती अमावस्या के दिन बहुत तरह के प्रयोग होते हैं जो जीवन के आर्थिक परेशानी को दूर करता है। क्योंकि सूर्य ग्रहण लग रहा है रात में, भारत में नहीं दिखेगा, बाकी देशों में दिख रहा है। अब यहाँ पर आप जो मंगलवार का दिन जब आप सुबह सुबह उठ के स्नान वगैरह करेंगे, तब हनुमान जी के सामने एक सरसों के तेल का दिया जलाइएगा, उसमें दो लौंग डाल डाल डालकर जलाइए, हनुमान चालीसा का पाठ करें और हनुमान जी से अपनी समस्या जरूर कहिएगा। जो भी समस्या है, नौकरी नहीं मिल रही, विवाह नहीं हो पा रहा, घर नहीं बन रहा, अपना मकान नहीं है, ऑफिस में किचकिच है, आपका व्यवसाय नहीं चलता है, कैसी भी मनोकामना हो कहिए, ईमानदारी से प्रार्थना कीजिएगा, दिल से। सिर्फ आप ड्यूटी पूरा कर ले, हाँ हाँ फटाफट से कर दिए हो गया, नहीं, दिल से कीजिए ना। आप हनुमान जी को नहीं जानते हैं, वो चाहें तो सब कुछ बदल जाएगा। कभी-कभी क्या होता है, बेवजह घर में टेंशन बहुत होता है, पति पत्नी में नहीं बनता, सासू माँ और बहू में नहीं बनती, ननद और भाभी में नहीं बनती, बहुत सारी परेशानी है। जेंट्स में भी ऐसा होता है, सिर्फ लेडीज में होती है ऐसा बात नहीं है। क्या करेंगे, नियमित रूप से आप दो लौंग यहाँ से आज से शुरू करके, सोमवती अमावस्या से शुरू करके माँ दुर्गा को अर्पित करें और अपने मुंह में रखें, अगले दिन खाइए, फिर अगले दिन अर्पित करें, उसके अगले दिन खाइए। यानी ये प्रयोग लगातार करें, कुछ ही दिनों में देखिएगा शत्रु विरोधी शांत हो जाएंगे। शत्रु यानी यानी जो आपसे दुश्मनी रखते हैं, जो आप आपको पसंद नहीं करते हैं, वो शांत हो जाएंगे। माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए भी सोमवती अमावस्या के दिन उपाय किए जाते हैं। क्या करेंगे? तो ये उपाय में क्या होता है, आप इस अमावस्या के दिन अगर आपको लगे कि घर में बरकत नहीं है, तब पांच लौंग और गुलाब की पंखुड़ी माँ लक्ष्मी को अर्पित करें। दोनों हाथों में लीजिए गुलाब की पंखुड़ी, थोड़े से कोई भी कलर का गुलाब हो, और पांच लौंग ले लें। माँ लक्ष्मी से प्रार्थना करें कि माँ बरकत दीजिए, अगर कहीं कोई भूल हुई है तो क्षमा कीजिए और उन्हें अर्पित कर दें। बाद में इस लौंग को उठाकर और जो गुलाब की पंखुड़ी है हल्का सा सूखने दीजिएगा, लाल कपड़े में बांधकर धन के स्थान में रख दीजिएगा। तंत्र शास्त्र कहता है घर में बरकत लौट आती है। कई बार होता है घर में लोग लगातार बीमार हैं, क्या करेंगे? सोमवती अमावस्या के दिन सरसों के तेल का दिया जलाएं घर में, तीन चार लौंग डाल दें और घर के जो आपके घर के सबसे अंधेरे कोने हैं, यानी अब सीढ़ी के नीचे अंधेरा रहता है या आपने कहीं पर कोई भी ऐसा कोना तो होगा जहाँ अंधेरा रहता है, बालकनी है वहाँ अंधेरा रहता है, जहाँ भी आपको ऐसा लगे कि वहाँ पर ज़्यादा अंधेरा रहता है वहाँ पर इस दीपक को जलाकर छोड़ दें। नकारात्मक ऊर्जा चली जाएगी, बीमारियां ठीक हो जाएगी, अटके हुए काम बनने लगेंगे, जीवन में सुकून लौट आएगा। और शिवजी पर सोमवती अमावस्या के दिन लौंग अर्पित करना मत भूलिएगा, क्योंकि राहु केतु शनिदेव हर कोई शांत भी होंगे और आपके अनुकूल फल भी देंगे। क्योंकि शिव जी को अगर आपने प्रसन्न कर लिया तो पूरा जग जीत सकते हैं। हम आपसे विदा लेते हैं। हर हर महादेव, धन्यवाद।